सामने कुछ भी नहीं है पल्लू। काहे कि कोई भी औरत अपनी माँ बनने की झूठी खबर नहीं फैलाती। हमारी याददाश्त भी तभी वापस आएगी।
पायल के सामने बिंदिया ने बोला अपने याददाश्त खोने का झूठ। पायल के सामने क्रिश बिंदिया ने मनाई दिवाली। Colors TV शो Suhaagan के अपकमिंग एपिसोड में हमें ये देखने मिलेगा जैसा कि पायल ये देखकर सह नहीं पाती कि क्रिश बिंदिया के साथ खुशी से दिवाली मना रहा है, जिसके बाद बिंदिया की हंसी देखकर पायल को हो जाता है बिंदिया पर शक और बिंदिया से सीधे जाकर सवाल करने लगती है पायल और उसके याददाश्त खोने के झूठ के बारे में बात करती है। लेकिन बिंदिया भी चुप नहीं रहती और बिंदिया पायल के सामने अपने सच को मान जाती है। बिंदिया ये कहने लगती है कि जितना बड़ा झूठ पायल ने बोला है उसके सामने तो बिंदिया का झूठ कुछ भी नहीं, क्योंकि कोई भी औरत अपनी प्रेगनेंसी को लेकर कभी भी झूठ नहीं बोल सकती। लेकिन सिर्फ कृष्णा के घर को पाने के लिए पायल ने अपनी प्रेगनेंसी का नाटक किया है, जिसके बाद बिंदिया ने रख दी है पायल के सामने बड़ी शर्त। बिंदिया का यह कहना है कि जब अपन, पायल अपने प्रेगनेंसी का नाटक खत्म करेगी तभी जाकर बिंदिया अपने याददाश्त खोने का नाटक खत्म करेगी। तो अब क्या करेगी पायल, जानने के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।